फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो मैं लेके आई हूँ, ये वीडियो है उन बच्चों के लिए जो बच्चे as a international student foreign country जाकर सेटल होना चाहते हैं। तो वो यहाँ से क्या क्या प्रेपरेशन करके जाएं ताकि वहाँ जाकर बच्चे ईज़िली सेटल हो सकें। ये वीडियो उन बच्चों के पेरेंट्स भी सुन सकते हैं, उनके क्योंकि जो भी बच्चा फॉरेन कंट्री जाता है तो उसकी सारी प्लानिंग उसके पेरेंट्स करते हैं, क्योंकि उन्होंने पहले डिसाइड किया होता है कि हमने अपने बच्चे को टेंथ के बाद या प्लस टू के बाद जाके फॉरेन कंट्री सेटल करना है, तो उसकी सारी प्रिपरेशन पेरेंट्स को करनी पड़ती है। तो अगर ये वीडियो उनके पेरेंट्स सुने तो उनके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ऐसा होता है कि जब बच्चा प्लस टू के बाद जा रहा है फॉरेन कंट्री जाकर सेटल होने के लिए, तब बच्चा ज़्यादा सिंसियर नहीं होता, बच्चे को ज़्यादा पता नहीं होता। तो वहाँ जाकर बच्चे वहाँ के माहौल के अकॉर्डिंगली अपने आप को वहाँ मिक्स नहीं कर पाते, तो बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं। अगर बच्चा यहीं से अपने आप को प्रिपेयर करके लेके जाए लेकर जाए तो वहाँ जाकर वो अपने आप को सेटल ईज़िली कर सकता है। तो आप ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो बच्चे as international student foreign country जाकर सेटल होना चाहते हैं। सबसे पहले मैं बताने जा रही हूँ कि जो बच्चे फॉरेन कंट्री जाके सेटल होना चाहते हैं, पहले तो उन्हें इनकम टैक्स रिटर्न भरनी चाहिए। विदेश में जो भी लड़का या लड़की जा रहा है उसकी प्लानिंग उसके पेरेंट्स पहले ही कर देते हैं, तो सो पेरेंट्स को अपनी इनकम टैक्स रिटर्न ज़रूर भरनी चाहिए ताकि उसी के बेस पर स्टूडेंट को बैंक लोन मिल सके। अगर आपके पास नकद पैसे भी हैं तो भी आपने क्या करना है, उस पैसे की एफडीआर करवा देनी है और बैंक लोन से ही आपने कॉलेज और यूनिवर्सिटी की फ़ीस भरनी है ताकि आपके पास प्रूफ रहे। उसके बाद आगे आता है, आपने अपने बच्चे के नाम पे बैंक में खाता ज़रूर खुलवाना है। अगर आप उसके नाम पे खाता नहीं खुलवाना चाहते तो आप अपने नाम के साथ जोड़कर बच्चे का साझा खाता खुलवा सकते हैं, ये भी बच्चे के आगे काम आएगा। उसके बाद अगर आपका लड़का या लड़की मैच्योर हैं और रिस्पॉन्सिबल है और आपके पास तीस लाख रुपए का अरेंजमेंट है तो प्लस टू के बाद अपने बच्चों को आप इंटरनेशनल स्टूडेंट भेज सकते हैं, क्योंकि स्टूडेंट को विदेश में जाके पढ़ाई के साथ साथ काम भी करना पड़ता है। बच्चे को रोटी पकानी आनी चाहिए, बच्चे को घर का काम करना आना चाहिए, खाना बनाना आना चाहिए, कपड़े धोने आने चाहिए, बर्तन मांजने आने चाहिए। तो ये आदत आप बच्चों को यहीं से डाल के भेजें। काफ़ी बच्चे वहाँ पर क्या है, जहाँ से बच्चों को पता नहीं होता कि वहाँ जाकर बच्चों ने अपना काम खुद करना है, तो वहाँ जाकर वहाँ के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली बच्चे अपने आप को मिक्सअप नहीं कर पाते। तो क्या होता है, काफ़ी बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो पिछले दो साल में देखा गया है कि नौ से दस दस स्टूडेंट ऐसे आए हैं जिन्होंने सुसाइड कर लिया है क्योंकि वो डिप्रेशन में चले गए थे, और काफ़ी बच्चे इन्हीं प्रॉब्लम की वजह से डिपोर्ट भी हो चुके हैं। तो इन बच्चों का ध्यान, इन बातों का ध्यान पेरेंट्स ने रखना है, अपने बच्चे को प्रिपेयर करना है। उसके बाद आगे आता है कि अगर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो आप अपने लड़के या लड़की को बीए, डिग्री या आईटीआई करने के बाद ही कनेडा भेजें।
क्योंकि वहाँ पर क्या है कि अगर आप दो साल की का डिप्लोमा कोर्स करने के लिए भेजोगे तो उसको तीन साल का पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिल सकता है। तो आपके पैसे की बचत हो सकती है। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। पेरेंट्स इमिग्रेशन नियमों मुताबिक जो भी अभी जो प्रेजेंट इमिग्रेशन है उनके मुताबिक क्या है, इंटरनेशनल स्टूडेंट कनाडा में पक्के होने की अर्ज़ी दाखिल करते हैं तो सिर्फ वहाँ पर total number of years of study और total number of years of Canadian work experience को ज़्यादा देखा जाता है। वहाँ पर ये नहीं देखा जाता कि स्टूडेंट ने सस्ती यूनिवर्सिटी से कॉलेज की कोर्स किया है या महंगी यूनिवर्सिटी से किया है। मेन मसला क्या है, अपना आपका एग्ज़ाम पास करने के बाद वहाँ पक्के होने का है, तो वहाँ सस्ती या महंगी महंगी यूनिवर्सिटी नहीं देखी जाती। तो इस बात का भी आपने ध्यान रखना है। अगर आपका बच्चा पढ़ाई में होशियार नहीं है तो उसे वोकेशनल ट्रेड या टेक्निकल कोर्स के लिए ही भेजें, क्योंकि वहाँ पर इसके लिए थ्योरी कम करवाई जाती है और प्रैक्टिकल ज़्यादा करवाया जाता है। और इस कोर्स की फ़ीस भी बहुत कम होती है, बच्चे को पढ़ाई कम करनी पड़ती है, इसमें तनख्वाह भी बच्चों को ज़्यादा मिलती है और बच्चे ईज़िली कनाडा में कनाडा में जाके पक्के भी हो सकते हैं और वहाँ पर पार्ट टाइम काम भी ईज़िली मिल सकता है। तो आपने इस बात का भी पेरेंट्स ने ध्यान रखना है। कनाडा में क्या है, लड़कों के लिए कोई वाइट कलर जॉब नहीं है। अगर आपने एमबीए भी की हुई है तो तो भी वहाँ पर आप एक बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स अगर आपने किया है तो आप वहाँ पर ईज़िली आसानी से पक्के हो सकते हैं, बस इतना हो सकता है और कोई वाइट कलर जॉब बॉयज़ के लिए नहीं है। और कनाडा में क्या है, अगर आप अपने बच्चे को पढ़ने के लिए वहाँ भेजना चाहते हैं तो आपको पता ही है कि वो एक इंटरनेशनल कंट्री है और वहाँ पर क्या है, बच्चे को इंग्लिश आना ज़रूरी है। तो आपके आइलेट्स के जो बच्चा आपका जा रहा है उसके आइलेट्स में अच्छे नंबर होने चाहिए, क्योंकि वहाँ पर क्या है कि साढ़े पाँच बैंड वाला भी कनाडा में जाके सेटल हो सकता है, लेकिन वहाँ पर पक्के होने के लिए उसे दोबारा आइलेट्स का एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा। अगर पाँच साल बाद आइलेट्स पास नहीं कर सका तो उसे वापस इंडिया भी आना पड़ सकता है। सो बच्चे को जहाँ से ही पहले ही इंग्लिश स्कूल में पढ़ाएं और बच्चे को आइलेट्स की तैयारी करवा के अच्छी भेजें ताकि बच्चा वहाँ पर जाके अपने आप को शर्मिंदा महसूस ना करे और वहाँ इंग्लिश अच्छी होने के कारण वो वहाँ पर अच्छे से पढ़ सके। और बच्चे को इंग्लिश के साथ साथ कंप्यूटर की नॉलेज देकर भी भेजें। अगर आपके बच्चे को कंप्यूटर की नॉलेज होगी तो वहाँ जाकर ईज़िली वो सेटल हो सकता है और पार्ट टाइम जॉब भी अच्छी कर सकता है, क्योंकि आपको पता है कि कनाडा जो कंट्री है वहाँ किताबें वगैरह नहीं पढ़ाई जाती, वो पेपरलेस सोसाइटी है। तो वहाँ पर जाके बच्चा ईज़िली सेटल हो सकता है अगर उसे कंप्यूटर की अच्छी नॉलेज है। अपनी आमदन का ध्यान रख के ही डिसाइड करें कि आपने अपने बच्चे को प्लस टू के बाद भेजना है या फिर बीए और डिप्लोमा या आईटी करने के बाद भेजना है। डिप्लोमा या आईटी के बाद स्टूडेंट जल्दी पक्का हो जाता है और उसका खर्चा भी कम आता है। तो ये पेरेंट्स ने डिसाइड करना है कि बच्चे को प्लस टू के बाद भेजना है या बीए या आईटी करने के बाद भेजना है।
अगर आपकी पहले से ही बच्चे को विदेश में पढ़ाने की प्लानिंग है तो बच्चे को आर्ट्स में हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस या फिजिकल एजुकेशन जैसे सब्जेक्ट ना लेके दें, क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज़ में इन सब्जेक्ट के से संबंधित आगे कोर्स करने की बहुत ही ज़्यादा कमी है। तो इन बातों का आपने ध्यान रखना है। अपना सही इमिग्रेशन कंसल्टेंट की आपने चयन करनी है ताकि आपका पैसा बर्बाद ना हो। जो भी आपने इमिग्रेशन कंसल्टेंट को अपने पेमेंट करनी है वो बैंक के थ्रू करनी है ताकि आपके पास सेम प्रूफ रहे कि आपने अपने इमिग्रेशन कंसल्टेंट को पेमेंट की है। सही कोर्स और यूनिवर्सिटी की फ़ीस भी अलग अलग एजेंट से पहले पता करो कि कौन से कोर्स की क्या फ़ीस है, ताकि आपके साथ किसी तरह का धोखा ना हो। उसके बाद आगे बताने जा रही हूँ कि कंसल्टेंट से आपने कौन कौन सी बातों पे विचार करना है ताकि आपके एजेंट को पता चले कि आपको कोई नॉलेज है या नहीं है। आपने उनसे क्या बात करनी है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। कौन सा कोर्स पहले की पढ़ाई, क्या जो भी कोर्स उसने कहा दिया है वो कोर्स आपकी पढ़ाई के साथ रेलेवेंट है या नहीं है। जो जिस कॉलेज में अपनी एडमिशन उसने करवाई है वो कॉलेज या यूनिवर्सिटी की लोकेशन क्या है। और मैं बच्चों को यही सजेशन दूंगी कि जो बच्चे इंटरनेशनल स्टूडेंट के तौर पे कनाडा में आना चाहते हैं वो बच्चे वैंकूवर और टोरंटो को अवॉइड करें, क्योंकि वहाँ पर पार्ट टाइम काम ढूंढना भी बहुत ही मुश्किल है। वहाँ की पीआर लेने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, वहाँ रहने का खर्चा भी काफ़ी ज़्यादा है और ट्यूशन फ़ीस भी ज़्यादा है। तो प्लीज़ इन दो स्टेट को आप अवॉइड करें। जिस कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एजेंट भेज रहा है क्या वो डी एल ए अप्रूव्ड है और क्या आपको वहाँ पर जाके पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। कनाडा में पक्के होने के लिए आप जिस विषय की पढ़ाई वहाँ पर जाके करनी है उसमें आपको तीन साल नौकरी करनी पड़ती है और जिस विषय में एजेंट भेज रहा है क्या उसका आपको पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये भी अपने आपने अपने एजेंट से पूछना है। क्या एजेंट का स्टाफ आपकी प्री लैंडिंग इंटरव्यू की ट्रेनिंग करवाएगा या नहीं करवाएगा। केस तैयार करते समय कोई भी अपना डॉक्यूमेंट जो भी लगा रहे हो आप जाली डॉक्यूमेंट ना लगाएं, इससे आपका नुकसान हो सकता है। एजेंट की जो भी पेमेंट करनी है वो बैंक के थ्रू करें ताकि आप किसी तरह की आपके साथ किसी तरह का धोखा ना हो। एम्बेसी में लगाए गए ऑनलाइन एप्लीकेशन को पढ़ के ही साइन करें और उसकी एक हार्ड कॉपी अपने पास रखें, आपके लिए ये अच्छा प्रूफ रहेगा। बच्चे की स्टडी में कोई भी गैप ना डालें, अगर कोई गैप है तो आप उस गैप को किसी भी छोटी मोटी इंस्टीट्यूट में बच्चे का एडमिशन करा दें ताकि वो गैप ना रहे, तो आपको आपके लिए अच्छा रहेगा आपके बच्चे के लिए। कनाडा की जो यूनिवर्सिटी या कॉलेज हैं वो क्या करते हैं, जितनी उनके पास सीट्स होती हैं उससे ज़्यादा एप्लीकेशन ले लेते हैं। अगर बच्चा सही समय पे वहाँ पर कॉल करके अपनी रजिस्ट्रेशन नहीं करवाता तो क्या होता है, वहाँ पर फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के आधार पर सीट्स को फिल कर दिया जाता है और जो स्टूडेंट रह जाते हैं उनको या तो अगले साल आने के लिए कहा जाता है या फिर उनको वेटिंग में रखा जाता है या फिर उनको कोर्स चेंज करने के लिए बोला जाता है।
तो प्लीज़ जो बच्चा अपना कॉलेज में एडमिशन ले चुका है, ले चुका है और जो कोर्स आपने लिया हुआ है तो उस कॉलेज की अपनी रजिस्ट्रेशन शाखा के साथ आप ईमेल के थ्रू या फ़ोन नंबर के थ्रू कॉन्टैक्ट में रहें और अपना जो भी आपने सही कोर्स चुना है ताकि आपको उसमें एडमिशन मिल सके। तो इन बातों का आपने ध्यान रखना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे तो पेरेंट्स बहुत ही कम खर्चे में अपने बच्चे को फ़ॉरेन कंट्री भेज के सेटल कर सकते हैं और आपका पैसा भी बर्बाद नहीं होगा। तो इन बातों का आपके पेरेंट्स ने भी और बच्चों ने भी ध्यान रखना है। और अगर आप हमसे किसी तरह का राब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे पीछे दिए number nine eight one five one zero double one four eight पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। और ज़्यादा अपडेशन लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.